अपने एक्टिंग के दम पर ना कि हीरो के साइड में खड़े होकर या किसी तरह के आइटम नंबर से माइलेज खाकर मैंने काम किया है, कभी भी नहीं जहां तक इनका काम है वो लोगों को बहकाना, बहलाना, फुसलाना वो तो हमने पहले भी देखा हुआ है अगर वो मुझे किसी और से मिला रहे हैं, तो किसी और से तो मुझे कभी फिल्म इंडस्ट्री वाले नहीं मिला सके सनी जॉल की एक पोस्टों कह रहे हैं कि आपदा में नहीं थी, आप शायद मुंबई जाना पड़े हम मैदान में उतर पड़े हैं और मुझे लगता है कि और यहाँ पर तो सीधा मुकाबला कॉंग्रस से चुनाती तो यह हर फिल्म में होती है तो उसके लिए मैं नहीं सोचती कि हिरोईन होना मेरे लिए को एक ड्रॉबैक है कांवा जी किस तरह से देखते हैं अभीनेतरी, अबनेतरी देखिए जब मैं फिल्म शूट पे होती हूँ तब तो मैं एक अभीनेतरी हूँ लेकिन एक अभीनेतरी बनना या जो फिल्ड है जिसमें काम्याबी पाने के असफल होने के जाधा चांसिज रहते हैं और कामयाभी पाने के बहुत कम चांसिज रहते हैं अगर मुझे वहां कामयाभी मिली है तो मेरे मेरे जो मेहनत करने का तरीका है या मैंने जो सम्मान पाया है या मैंने फिल्मों में भी अपनी तरीके से एक जो एक्टिंग करके या महिला सशक्ति करण के पर काम करके, आज मुझे लोगों ने अगर अपना प्रतिनिधी चुना है, यहां पर प्रतियाशी चुना है, तो उसके लिए मैं नहीं सोचती कि हिरोईन होना मेरी लिए को एक ड्रॉबैक है, मैं सोचती हूँ कि उसी जगा से मुझे ये मुकाम मिला है, और लोगों ने पाबला कॉंगरस से, चुनाती तो यह हर फिल्ड में होती है, और यह जो है, बाकी तो निर्ने तो जनता का ही रहेगा, हम तो जनता के सेवक है, हम मैदान में उतर पड़े हैं, और मुझे लगता है कि अगर मुझे मेरी जनन भूमी में लोगों की सेवा करने का अफसर मिले उनकी किसी तरह से भी अपना जो वक्त है, पूरा अगर मैं अपनी मातर भूमी की सेवा में लगा दू तो मेरे लिए बड़े सौभागे की बात होगी, लेकिन अब ये लोगों का निर्ने है, वो किसको मौका देंगे और किसको नहीं ये जाहिर सी बात है कि अब प्रतिवा सिंग ही आपके खिलाफ होंगी, बित्वम अदित्या सिंग कह रहे हैं, हवाला दे रहे हैं, वो पोस्ट कर रहे हैं, सनी दौल की एक पोस्ट को कह रहे हैं कि आप दा में नहीं थी, आप शायद मुंबई जाना पड़ेगा देखे, अगर वो मुझे किसी और से मिला रहे हैं, तो किसी और से तो मुझे कभी फिल्म इंडस्ट्री वाले नहीं मिला सके, जो भी आज तक किसी हिरोईन ने किया है, मैंने उससे अलग होकर, अपने एक्टिंग के दम पर, ना कि हिरो के साइड में खड़े होकर, या किसी तरह के आइटम नंबर से माइलेज खाकर मैंने काम किया है, कभी भी नहीं, तो मेरे जो काम करने का तरीका है, वो मेरा है, और किसी भी दूसरे लोगों का एक्जामपल मेरे काम में मत दीजिए, मेरे काम में सिर्फ मेरा एक्जामपल दीजिए, और जहां तक इनका काम है, लोगों को भेकाना, भेलाना, फुसलाना, वो तो हमने पहले भी देखा हुआ है. आज मेरा ये घर है मंडी, यहाँ पे आप देखें, मैंने मंदिर बनवाया. मैंने मनाली मेरा घर है, मेरे बेहन कुल्लू में रहती है, सुलपर में उसकी शादी हुई हुई है. हर यहां पे हर जगाओं गाओं में मेरे रिष्टेदार है क्या मैं यहां आती मिर भाई की शादी कहां हुई मैं क्या यहां हर महीना नहीं आती तो इस तरह कि जो बहकावे की जो बाते हैं यह जो कॉंग्रेस पार्टी की है इसमें मैं चाहूँगी कि हमारी हिमाचल के भूले बाले लोग ना पड़े और उनको जो है उस दिन जिस दिन वोटिंग होगी उस दिन करारा जवाब दें आपके पार्टी के कुछ लोग नाराज भी है बगावत की बात कही जा रही है ऐसी कोई बगावत के बारे में मैंने तो नहीं सुना और जो सब हैं वो हमारे अपने ही हैं और कोई गिले शिक्वे होंगे वो भी दूर किये जाएंगे एक आखरी सवाल क्या प्रात्मिक्ता है रहने वाली हैं देखे हमारा जो जितना भी अजेंडा होंगे वो हम बहुत जल्दी ही क्लियर करेंगे लेकिन ऐसा अगर देखा जाए तो सरकागाट में काम करने के लिए तो बहुत आप लोगों को भी पता है चाहे वो हॉस्पिटल्स हों चाहे केंद्रिय विद्याल्य हो चाहे वो सडके हों रोड्स के तो काम तो बहुत है करने के लिए जितना जल्दी शुरू हो जाए उतने बैटर शुक्रे और शुपकाम तो कंगना रनौत इस वक्त हमारे साथ थी बेबाकी से इनों ने अपनी बात रखी है और साथ में जो जो सवाल इन पर उठाए गए हैं उसको लेकर भी किस तरह से इनों ने जवाब दिया है अब देखना होगा कि शुरूआत कंगना रनौत ने कर ली है अब आगे आगे देखने होगा कि ये सफर कितना आगे तक जाता है सरकागार्ट से मेरे कैमरा सही होगी दिपक राना के साथ रनबिर सिंग न्यूजट इन हमाचा